ओके स्ट्रेंट सो और वी आर स्टार्टिंग एपिसोड नूमबर 11 प्रोपर्टीज ऑफ बजट लाइन इन प्रीविएस लेसन वी डिसकुस वाट इस बजट लाइन राइट हमने बजट लाइन को डिसकस किया स्केडिवल उसका डायग्राम हमने बनाया और साथ में हमने नेगेटिवली स्लोप का मीनिंग क्या होता है बजट लाइन ऊपर से नीचे की तरफ जा रही है है आप इसे बनाते त्लाइन इसे आप और भी पॉइंट दे दिजे यह एक्स्स्यों और एक्सी यह रोपले नीचे के तरफ जाता है तो या इसने डिफ टेखेगा it is negative slope negatively slope because because when consumer purchase when consumer purchase more of one good one good then he must then he must reduce the consumption of reduce the purchase of another good purchase of or reduce the purchase of other good yes negative slope this is going to be a and a and a explain so points to see y x y commodity units say suppose this unit or 30 unit and 2 units right so in order to increase the consumption of commodity x with the same income if we want to increase the consumption of commodity x then we need to decrease the consumption of commodity y right that's why that's why that's why so that's why when consumer purchase more of one good then he must reduce the purchase of other good right with this given income link because income constant रहने वाली है इनकी इनकम में कोई चेंजस नहीं आए पास पॉइंट complete एक पर स्क्रीन शॉट लेजे मुझे ये हटाना होगा इसका जो डाइग्राम मैंने बनाया अब हमने बताया आपको जो बजट लाइन का स्लोप है वो प्राइज परकी रेशो के बराबर होता है यहां पे लिखता हूँ स्लूप और बजट लाइन इस लोपो बजट लाइन इस इक्वास टू प्राइज रेशो यह प्राइज रेशो उसका मतलब क्या है हमने पड़ा था पी एक सपॉन पीवाए के बराबर आता है जब हमने स्लोप को डिसकस किया था कल तो स्लोप के थ्रू मैंने आपको एक्स्पें करके बताया था आपाउन पीएकस इक्वास टू डिवाइड़ वायम अपन पीवाए फिर दोनों को रेसी प्रोकल करके एम से एंट कटके था पी एक्स अपन पीवाए था तो बजट लाइन का स्लोप प्राइज रेशो के बराबर आता है रीजन क्या है है जो बजटाइन होती है वो हमारी दोटी तो स्लोब बजट लाइन दो स्लोब और बजट लाइन जो इस कॉंस्टेंट का मतलब क्या होता है जो बज़ेटीकल चेंज अपनोर होरीजेंट भी तो सब स्टेटलाइनिक निजेत लाइना थे ऍंग बजटलाइन मैं बजटलाइनुटार्व 123- concluded तो मैं ने आपको बताया था यह जो आपको सब्सक्किन होती है रीज़न यह है जिसे हमने इसका JIMडियुका था A, B, C, D, E, जो combinations देखे थे, वह हमने क्या देखा था, यह commodity X है, इसके 0 unit से लेकर के हमने चलना स्टार्ट किया था, 0, 1, 2, 3, 4, और F तक 5 भी था, था ना, 5 मैं बना रही रहा, So, यहाँ पर commodity X के units थे, commodity Y के units थे, commodity Y के units मुझे जो थे, वो कम करने पढ़ रहे हैं, 10 से लेकर मैं कम करा था, 10, 8, अगर मैं इसको 8 से लेकर के चलो, तो यह 0 क्या आदा था, 8, 6, 4, 2, 00, right, So, यह जो schedule है, यह हमें बताता है, कि इनके बीच में commodity X का, एक extra unit consume करने के लिए, कि मुझे commodity Y के, कि इतने units का sacrifice करना पढ़ रहा है, मतलब commodity X का marginal opportunity cost क्या है, अगर आप निकालोगे तो सब में 2, 2 आएगा, So, यहाँ पे, क्योंकि इसका MOC equal आ रहा है, I mean to say, इसका जो slope है, वो equal आ रहा है, constant आ रहा है, अब इसे slope भी बोल सकता हूँ, आप इसे slope बोल दीजे, क्योंकि slope का formula भी same है, vertical change upon horizontal change, यहाँ पे slope जो है, वो budget 10 का constant है, अगर slope constant होगा, तो यह एक straight line बनेगी, अगर slope constant होगा, तो यह एक straight line बनेगी, जैसे आपने MOC में पढ़ा था, chapter 1 में, जहाँ आपने marginal opportunity cost पढ़ा था, इसके साथ हमने आपको PPC करव की convex, concave PPC की बात बताई थी, MOC अगर increasing होता है, तो PPC कैसा होता है, यह MOC जब increasing होता है, तो PPC concave होता है, जब MOC decreasing होता है, तो PPC convex होता है, जब MOC constant होता है, तो वो एक straight line होती है PPC, सेम यहां पर भी apply हो रहा है, यहां slope के साथ देखिए, अगर slope constant है, तो budget line भी straight line होगी, अगर slope अगर increasing होगा, तो concave होगा, budget line concave बनती, और अगर slope decreasing होता, तो convex बनती है, तो यह थोड़ी सी बात आपको ध्यान रखनी है, that's why, this is the reason, therefore, budget line का जो slope होता है, वो price ratio के एक बन होता है, और price ratio के लिए मैंने आपको next बात को यहां पर बताया था, लिखकर के, M upon PX और M upon PY, आप इसको कैसे लि slope calculate करते हैं, तो change in Y upon change in X, so change in Y को मैं कैसे लिख सकता हूँ, O A, यह O A में changes divided by, O B में changes, right, अब O A मतलब क्या, M upon PX, divided by, O B मतलब क्या, M upon PY, right, दोनों को यहां पर reciprocal कर लो, M upon PX, यह divide जब multiply में convert होगा, तो PY upon M आ जाएगा, ठीक है, change in Y, M upon P, M upon P, यह M से M कट गया, यह price ratio के बढ़ाब आगे, आई बात समझे, थोड़ा साब को दीख नहीं रहा होगा, यह शायद मैंने कल आपको अल्रेडी बनवा दिया था, right, so एक बार आप इसे check कर लेना आपने पास, M upon P, पहले PY आएगा, यह O, मतलब PY है, और यह PX है, so यहाँ पे M upon PY तरफ PX आएगा, सो PX upon PY, price of X और price of Y ता ratio यह कहला था, थोड़ा सा उपर लिख दू, यह आएगा, PX upon PY, और यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको लिख करके बता दू, M upon PY, multiply, जब इसको multiply में change करेंगे, जो divide का sign है, so यह हो जाएगा, PX upon M, so that's why we can say the slope of budget line is equals to the price ratio, clear, screenshot लेने इतना, यह दूसरी प्रपरटी आती है, budget line की, next, सुनिएगा, screenshot लेती जाहिएगा, third properties की last property, budget line, जो है, वो change हो सकती है, बजट, यह लिखता हूँ, change in budget line, this is the third point, so budget line कब change हो सकती है, तो देखिये, the budget line, budget line, changes its position, कब change कर सकती है, when, या इधर, price of the goods, changes, और, या तो price बदल जाए, या consumer की income में changes आ जाए, income of the consumer, changes, तो देखिये, यहां मैंने दो चीज़ों किया, price बदलने से, या consumer की income बदलने से, budget line भी बदल जाती है, अगर मैं आपको यह कहूँ, कि आपको पहले pocket money 100 rupees दी जाती थी, तो आप 100 rupees में से, आप मालनीजे, आपको one month के लिए 100, 1000 rupees दिया जाता, 1000 rupees को अलग-अलग तरीके से डिवाइट करते थे, suppose आपके हिस्से में daily का एक burger आता था, suppose करना, 1000 rupees में, खिक है, अब अगर मानलो, मैं यह कहाँ दू कि अब आपकी pocket money 1000 से 2000 कर दी गए, अब हो सकता है आप, जो है वो burger भी ले सकते हैं, उससे, अब खजक जाती है, समझे ना, मैं इसको लिखा करके समझाता हूँ, आपको लिखा करके समझाता हूँ, यह चीज़ अभी में नया topic होगा हमारा आज का, देखिए, जब मैं बात करूँ, consumer की income बढ़ेगे, कब, income of the consumer increase, changes लिखा है, increase or decrease की बात नहीं है, अब अगर मैं कहूं, अगर आपकी income बदल जाए, तो आप अपनी बड़ी हुई income से, दोनों commodity का, जाधा units बायत रपा होगे, suppose कीजिए, मैं आभी आपको जाए example दे रहा था, पहले आपकी 1000 रुपीज का pocket money था, आप एक burger लेते थे थे, दो commodity minimum कंजूम करनी ना, एक burger लेते थे आप, और एक साथ में उसके साथ आप कोई caldering ले लेते थे, right, 10 रुपीज वाली, 20 रुपीज वाली कोई caldering लेते थे आप, so अब आपके साथ क्या होगा, आप that time पे वो जो दो goods कंजूम कर रहे थे, यह आपकी budget line, right, अब अगर आपका income बढ़ जाए, यह shifting of budget line to the left, यह shifting of budget line to the right, forward shifting भी बोल सकते हो, backward shifting भी बोल सकते हो, topic यह पुड़ा, जब consumer की income या तो बढ़ेगी या कम होगी, अगर income बढ़ेगी, सोचो, income बढ़ेगी, तो आपकी जो budget line है, वो कहाँ shift होगी, shift to the right, यह right hand side में आगी न, यह original budget line थी, और यह वाली, यह वाली budget line आपकी, सो यह आपकी right hand side में shift होगी, ऐसे अगर income कम हो जाए, तो बढ़ेगी, तो इसे हम लोग बुलते हैं, budget line में change आना, यह तो shifting हो रही है, changes का मतलब होता है, दो तरीके से, एको shift होना, और एक move होना, तो अभी मैं दोनों चीज़े आपको clearly बताता हूँ, यह तो income की बात है, औ और वैसे अगर price goods का बदल जाए तो, rotate हो जाएगी, move होना या rotate होना बुल सकते हैं, देखिए, मैं दोनों चीज़ों को अभी जो बता रहो ने, इसको मैं practically भी बताऊँगा, यह पूरा topic है, देखिए, यह आपकी budget line थी, यह भी, अब अगर मैं कह दो, commodity X का price कम होगे, तो अपने पास available income से जादा commodity purchase कर सकते हो, तो यह आपका income line जो है, यहां से आपका budget line है, वो X access की तरफ rotate हो जाएगा, rotate to the right, यह side, right वाली side में rotate हो रहा है, अगर ऐसी में बुल दू, commodity X का price कम हो जाए तो, जादा हो जाए तो, आप Y के तो तने unit और X के कम unit करने लगोगे, यहा है, commodity की तरफ हम लोग rotate हो जाएंगे, right, so, यह rotation और shifting, डोनों ही budget line को changes करना कहते हैं, कि budget line में changes आया, rotation से भी change आता है, shift से भी change आता है, so, एक बार आप इत्ता है, screenshot लीजे, यह हमारी तीन man properties थी budget line की, अब हम लोग जो पढ़ रहे हैं, वो यही टापिक पढ़ रहे है, shifting और shifting, कोई डाउट हो तो बता दो महीं यहां तक पहले, कोई यहां तक डाउट हो, तो बता देना, this is the last one, budget line का यह last topic है, shifting, and rotation of budget line, budget line को shift होना, budget line में shift आना, यहां budget line rotate को, shift कब होगी, rotate कब होगी, दोनों बातों को समझेंगी, shifting का meaning में बता सकता हूँ, आपको forward और backward, so यहां पर मैं लिख रहा हूँ, shifting, of budget line, shifting of budget line, तो दिखेगा, when, the income of the consumer, when the income of the consumer, changes, अब changes का मतलब increase भी हो सकती है, decrease भी हो सकती है, अब इसके अंदर दू टॉपिक, जब इनकम यहां तो बड़ेगी, यहां इनकम कम होगी, क्या लिखता हूँ, यह लिखता हूँ, वेन, इस नुमर्स, इस नुम इंकम, इस नानि भी बजट लाइन, शिफ्ट to the right, कि यहां करता हूं इंकम इंक्रीज वाली बात को कि कंजुमर की इंकम बढ़ रही है और बजट टाइन शिफ्ट होगी राइट में आई जड़ा देखते हैं कि डाइग्राम से थोड़ा जल्दी इच्छे से समझ आता है इस इस यह ओरिजिनल बजट लाइन में लिख दू क्योंकि एम और एन नीवान करके चल्व है कि कि छोटा सा बनाने थे थोड़ी से कि यह आपकी ओरिजिनल बजट लाइन है एम और एन दिख रहा है ओके वेट कीजिए मैं थोड़ा से स्वाट शूट आप यहां देखिए देखिए यह आपका एम और एन बजट लाइन यह कमोडिटी एक्स है यह कमोडिटी वाय है दोनों ही हमें कंजूम करनी है अब मैं यह कह रहा हूं कि जब आपकी इंकम इंक्रीज हुआती कंजूमर की जब इंकम बढ़ जाती है तो वह अपनी बड़ी हुई अपर इंकम को पूरा को पूरा जब खर्च करता है क्या है बजहिट लाइन किसे कहते हैं बजह आइन वह मेरी इंकम चाहिए तो क्या होगा मेरी बजट लाइन भी शिफ्ट हो जाएगी में ज्यादा more unit of commodity X and Y में खरीदने लगँगा अब इसे नया नाम दे देंगे इस लाइन को नया नाम दे देंगे A और B राइट यह राइट एरो लगा देंगे अपन राइट इंसाइड यह शिफ्ट हो राइट सो वन कंजूमर्स इंकम इंक्रीज अब कंजूमर की इंकम इंक्रीज में तो बजट लाइन शिफ्ट हो गई तुदी राइट कहां से कहां पे शिफ्ट हो गई एक मां फ्रॉम एम एन टू एवी एम एन से एवी की तरफ शिफ्ट होगे राइट स्क्रीन शॉट ले लिए टाइट राइट आगे चलते हैं अब ऐसी इंक्रीज की जगें डिक्रीज ले करके चलिए इ conceptualे में इंक्रीज इंक्म एंडिक्रेश इंक्रीज इन्वा इंक्रीज इंक्रीज एंग थैंड बजड़ॉट लाइन शिफ्ट भूगे तो होने लगी तो इन दिस एक्जाम्पल इन डायग्राम मैं क्या कर रहा हूं अब देखना अच्छे से वापस से लाइन कर रहा हूं आप लोगों के लिए इस एक बार अच्छे से फिर से बना लिए यह आपकी ऑरिजिनल बजट लाइन जैसे आपने एम और नाम दिया आप क्योंकि आपकी इंकम चेंज हो गई तो बजट लाइन भी आपकी लेफ्ट की तरफ लेफ्ट की तरफ शिप्ट होगे नाम देदेंगे आप इससे सीडी दे आप यह लिखोगे जो आपका बजट अब हम शिफ्ट की तरफ एम टू सीडी एमें से सीडी की तरफ मूव गई राइट शिफ्ट होगे तुछले के से से यह शिफ्टिंग ऑफ बजट लाइन वालड ट्रॉपिक अब हम बात करते हैं शिफ्टिंग के बारद रोचेशन के बजट ग्टारीज कब रोटेटी रोटेशन OF बजटLन when the price of commodities changes देन बजट लाइन रोटेट जब प्राइज में चिंगे जाता है ना तब बजट लाइन रोटेट रोटेट जो होती है विटा ये ध्यान रखना रूटेशन दू तरीके से होता है तो वोड़्स एक सेक्सेस और वाइक सेस्ट आये जरा दोनों देखते हैं हम लोग यहां मैं लिख रहा हूं दो कंडिशन सब्सक्राइब लिखेंगे एक कंडिशन चेंज इन प्राइज ओप कमोडिटी एक्स प्राइज और देखेंगा जब कमोडिटी बाइटी यहां पर क्या करते हैं कि कमोडिटी य का प्राइज इस पांस्टेंट रहा है अउट हो यहां पर भी दो पॉस्पिलिटी है क्या है है यहां पर पहले मझेक एक इन प्राइज और कमोर्डिटी यॉ 10 अगर कमोडिटी एक्स इंक्रीजिस अगर कमोर्डडी एक्सकी प्राइज इंक्रीज हो जाती है तो क्या होगा सोचो अगर commodity X की price अगर increase हो जाती है इसका मतलब यह diagram इस तरीके से बनेगा देखिएगा यह आपका budget line है जैसे आप M और N नाम देते हैं commodity X है commodity Y है अब अगर commodity X का price बढ़ जाता है तो आप अपनी available income से commodity Y के तो उतने ही units बाय करेंगे लेकिन commodity X के जो units है वो कम बाय कर पाएंगे because commodity X का price बढ़ गया है तो देखिएगा यह वाय के तो उतने ही point commodity X के less units आप बाय कर पाएंगे तो आप इसे बी नाम देते जाए राइट सो यह रोटेट हो जाएगा इसे मुलते हैं रोटेशन रोटेशन ओफ बजट लाइं तो ओड्स एक्सेस फ्रॉं राइट से लेफ्ट की तरफ रोटेट हो रहा है राइट सो मैं यहां पे लिखूंगा क्या if the price of the commodity x increases then then the budget line then the budget line rotates to the rotate to the left rotate to the left on x-axis from m2 mb mn से एंवी तक रूटेट हो जाएगी यह लेफ्ट रूटेशन क्या लाएगा लेफ्ट में रूटेट हो जाएगा ठीक है इतना स्क्रीन शॉट लीजिए पहले एक बार ले लिए होगे स्क्रीन शॉट इतना आजाए जी यह तो आपका रूटेशन काउंट होता है जिसमें आपने कमोडिटी एक्स का प्राइज अभी सर्फ बढ़ाया है अब इसी का केस टू अगर कमोडिटी एक्स का प्राइज डिक्रीज हो जाता है तो हो कि जो बजट लाइन अ मन नाम दे नहीं से अब कमोडिटी एक्स के तो आप commodity Y के तो उतने ही unit खरी देंगे लेकिन commodity X के units आपके बदल जाएंगे यह लिख देता हूं इसे हम लोग बुलेंगे समझो जब किसी commodity का प्राइस कम हो जाता है तो आप उसी commodity के ज्यादा units वाय कर सकते हैं आप अपने पास available income से यहाँ पर commodity X का प्राइस डिक्रीज हो रहा है तो हम कमोडिटी वाय के तो उतने ही units बाय करेंगे यहां से स्टार्ट होगी लाइन और commodity X के units बढ़ाते जाएंगे तो इसे हम लोग कहेंगे बजट लाइन डूटेट्स टूदी राइट और वाय एक्स यहां पर बजट लाइन एक्स एक्स पर यह सारी ऑन एक्स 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 फ्रॉम एंड टू एम ए राइट यह हो गया जब कमोडिटी एक्स के प्राइस में चेंज आता है तब रोटेशन ठीक है में है अब देखेगा भी पॉइंटस का चेंज इन प्राइज ओफ कमोडिटी की प्राइज में चेंज जाए जब कमोडिटी य कीज ऐसे जाएगा तो मिल ऑज स्थू किप्राइस का क्वाईज कॉर्स हoga प्राइस कॉर्टिक गया हुला जबके अपने पास अवेलेबल इंकम में से जाधा यूनित कमोडिटी वाय के बाय करेंगे और कम करेंगे क्योंकि कमोडिटी वाय का प्राइज इंक्रीज हो रहा है तो हम इसके कम यूनिट बाय करेंगे राइट तो इस यूर ओरिजिनल MN MN is your औरिजिनल बजट लाइन बजट लाइन विल रोटेट यहां पर बजट लाइन वाय की तरफ रोटेट होगी राइट यहां पर जो आपका न्यू बजट लाइन बढ़ेगी एंड और सी नाम दे देजिए ठीक है है आ भौण बजट लाइन वाइन थू दे अभी किस सेट रोटेट हो रही है तो राइट औन अबकु यह स्क्रीशर ले लीजिए यह जब कमोडिटी वाइट यह है इसी का केश्ट फू जब कमॉडिटी वाइकी प्राइस डिक्रीज होती है वेट मिनेट में डिस राओ क्योंकि इंक्रीज हम होगी ना तो यह डियागराम ऐसे नहीं बनेगा एक बार देखेगा फिर से कमॉडिटी वाइक कम युनिट्स बाइट करेंगे न क्यूंकि आपके पास देखिए जब कमॉडिटी वाइक की प्राइज इंक्रीज हो रही है तो आप अपले पास एवलेबल इमधू से गिवन इंथम से कमॉडिटी आश्के दूद में यॉनिट्स कम कर देंगे तो यहां पे जब कमॉडिटी वाइक उनिट्स कम होंगी सौ यह इस तरीके से rotates to the left on y-axis अभी y-axis पे रोटेट हो रहा है फॉम एमन टू एंसी इसका स्क्रीन शॉट लिजे लिए अब केस्ट नंबर वन अब केस्ट नंबर टू की बाद करेंगे क्लियर है यहां तक केस टू इस अब डिक्रीज अगर होती है प्राइस अगर डिक्रीज होगी उस केस में उस केस में यह वाइक्स पे रोटेट होगा तूदी राइट यह आपका ओरिजिनल एमन धजेत लाइन है अब आप एक्स के उतने ही उनिट वाइक की उनिट डी तक बढ़ दाएंगे ऐसे तो बज़ेट लाइन रोटेट हो रही है टू दि राइट। यह आपका रोटेशन और शिफ्टिंग ऑफ बजट लाइन बाला टॉपिक क्वेट होता है क्लास में इतना ही कंजूमर्स का एकुल बरियम बाइ और अप्रोच हम कल की क्लास में डिसकस करेंगे और कल ही पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा ठीक है अभी तक हमने देखा बजट लाइन क्या होती है आज के लेसन में तो हमने देखा बजट लाइन की प्रॉपर्टी और रोटेशन और शिफ्टिंग बजट लाइन का हमने सीखा विच डाइग राइट सो बजट लाइन और इंडिफरेंस कर दोनों कंप्लीट हो गए अब इन दोनों की बेसेस पे कंजूमर्स का एकुलिबरियम कैसे फाइंड आउट करते हैं वो हम लोग नेक्स लेसन में ड